एक 25 साल का लड़का एक व्यक्तिने मेरे पास में लाया काभी डिप्रेशन में है और अपने ही इमेजिनेशन में और अपने ही खयाल में पड़ा हुआ है घर में तो उसका इलाज करने के लाया तो एक केस्टेडी है कि मैं अपको भताता हूं कि जो लोग competition competitive exam में पास हो जाएंगे पुब्लिक service commission में जाएंगे कोई तहसिलदार बनेंगे या कोई तलाटी बनेंगे या कोई constable police constable बनेंगे जाए पुलीज ऑफिसर बनेंगे इक चककर में जब जाते हैं और उनका एक विश्वास हो जाता है कि पिछले तीन साल से और अलग अलग एक्जाम दे रहा है वह बैंक्ट की एक्जाम दे रहा है पचीज साल का लड़का है कि पिताजी ने मेरे पास में लाया, पिछले तीन साल से वो अलग-अलग एक्जाम दे रहा है, वो बैंक की एक्जाम देता है, वो तलाठे की एक्जाम भी देता है, वो पोलीस अधिकारी की भी एक्जाम देता है, वो तवसिल्दार की भी एक्जा जो नुक्री थी पहरे ऐसी प्राइवेट वो उसने चोड़ दिया घर में अकेला ही कमाने वाला है घर में खाने के भी वांदे है पिता या भी रिटार्मिंट में आगे बोल दे कि लड़के ने काम करना चाहिए पुछ ना कुछ नुक्री पकड़ना चाहिए मगर यह बोलता है कि कि मेरा सिलेक्शन हो गया थियरkeit में पास हो गया प्रैक्टिकल बहसा हो धुग्याHS कुकि उसको मुझ चुपाना पड़ता दे लोगों को यह बोलते है कि मेरा मेरा सिलेक्शन हो गया मर अपने पुलावी खयालों में रहते कुछ खायाल कि अभी हो जाएंगा एक तो भी हो जाएंगा अभी इस बार तो होता ही हूं मैं अभी तो पास ही हो जाओंगा ऐसे इसमें हो रहता है अभी रहता है अभी रहता है कि जब वह ऐसा रह रहा है तो यह कारण भी क्या है कि कुछ कोचिंग क्लास वाले जो है वह भी उनको ऐसा एक लोगों गाजर बताते हैं कि नहीं आपका तो लग जाएंगा बल्कुल कोई प्राब्लम नहीं आप तो उशार है और उसमें फिर वह उनको लगता है कि नहीं जब सर हमको बोल रहे है कि तुम्हारा नंबर लग जाएगा फिर उनके पास में फोटो लगे वह र कि शनिश्टा रहता नहीं स में उतने साइक जितनी चाहिए तनी उस थर और के पढ़ाया आप कर रहे है जितनी चाहिए उतनी उस थरह की पढ़ाया का पाटीश पालेर आपी कि वह रहे हैं और जो उसे अपने और गर में बैठे रहता है अकला अकला काम भी नहीं करता है, अब इसका करना क्या है तो ये मुझे आपको बच्चों की बताने का है, कि आप कितने दिन तक कोशिश करते रहेंगे, कितने दिन तक एकस्वाम देते रहेंगे अपने अपने आपको फुल टाइम पढ़ा है, जम रहा है उसको, और जब घर के परिसित एक नहीं है, एक बार इसे है की ठीक है, घर में खाने पिने के लाले नहीं है, खाने पिने के वान्दे नहीं है, फिर आप पाँच बार वे दुन पाठ सल बैट रह लोगा है, लग जाएगा कभी ना कभी नमबर, मगर घर में इस्वास करना ऐसा सोचना यह पागल बने तो सभी लड़कों को मुझे बोलना है कि आप कोई भैकाओं में नहीं आना रियालिट टेस्टिंग करना जरूरी है कि रियालिटी में क्या मेरी पढ़ाई वह काबिलियत की है कि मैं वहां तक जा पाऊंगा उतने मार्क मिलाऊंगा और मेरे को अच्छे मार्क मिलके मेरा सिलेक्शन हो जाएगा तो रियालिट टेस्टिंग करो वास्तेक तास से अपना संबंद बना के रखो ने तो फिर आपका नुक्सा नुक्सान हो और क्यों क्या होगा एक तो उमर बढ़ते जाएंगी अच्छे चांसे से वह निकल जात पर इसमें फ्रस्टेशन आता है फिर डिपरेशन और उसमें फिर ज्यादा ज्यादा एक मांसिक बीमारी होते जाती ज्यादा लोगों को होते आती है तो यह प्रिवेंशन करने के लिए अपने आप में एक लिमिट ठाला दो कि मैं इतनी दिन तक करूंगा ताकत से करूंग सब डका नहीं एक जार है तो ठीक है फिर जो संबह जो पॉसिबल है जो सह सकता है वो करो घर में यह प्राबलम इस आपको छोड़ना पड़ेगा यह वीडियो आप जो लोगों को शेयर करो ताकि ऐसे जो लोग उसमें मतलब सखक्व हो रहे है उसमें को प्राबलम हो रहे ह और अपना जीवन जो है उसमें जो हासिल करना चाहते हो कर सकेगे वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करने के लिए लाइक करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू भरी मच अजया है जिए इखने के लिए वीवाद बतापके लिएelles सब्सक्राइब के लिए वीवार 650 स Taas